DASARA Telugu movie समीक्षा। DASARA 2023 की भारतीय तेलुगु भाषा की PERIOD ACTION DRAMA film है, जो Srikanth Odela द्वारा निर्देशित और Sudhakar Cherukuri द्वारा निर्मित है। इसमें Nani, Keerthy Suresh, Dheekshith Shetty, Shine Tom Chacko, Samuthirakani, SAI KUMAR और Shamna Kasim जैसे कलाकार शामिल हैं। यह film Odela के निर्देशन की पहली film है और चाको की तेलुगु सिनेमा में अभिनय की शुरुआत है। संतोष नारायणन ने साउंड ट्रैक और बैकग्राउंड स्कोर तैयार किया, जबकि छायांकन और संपादन सत्यन सूर्यन और नवीन नूली द्वारा किया गया था। यह film तेलंगाना के गोदावरी खानी और रामागुंडम शहरों के पास वीरलापल्ली गांव में सिंगरेनी कोयला खदानों की पृष्ठभूमि पर आधारित है। DASARA 30 मार्च 2023 को रिलीज हुई थी, जिसे समीक्षकों से सकारात्मक समीक्षा मिली और यह बॉक्स ऑफिस पर व्यावसायिक सफलता के रूप में उभरी। 2009 में धरानी एक युवा बदमाश है जो आजीविका के लिए कोयला चुराता है और वीरलापल्ली में अपनी दादी के साथ रहता है, जहां गांव की महिलाएं शराब के प्रभाव के कारण पीड़ित हैं। वह अपना अधिकांश समय अपने सबसे अच्छे दोस्त सिद्धम, सूरी, सूर्यम और वेनेला के साथ बिताते हैं। धरानी बचपन से ही वेनेला से प्यार करते थे, लेकिन बाद में उन्हें पता चला कि सूरी और वेनेला एक दूसरे से प्यार करते हैं। वह अपने प्यार का बलिदान देता है और सूरी और वेनेला को एक करने का फैसला करता है, लेकिन वेनेला की मां रामम्मा कोयला चोरी में सूरी की संलिप्तता के कारण उनके रिश्ते को अस्वीकार कर देती है। धरणी ने सूरी के लिए उससे बात की और सूरी को प्रसिद्ध सिल्क बार में कैशियर बनाने के लिए एक स्थानीय क्रिकेट मैच जीतकर शादी की व्यवस्था की, जैसा कि गांव के सरपंच उम्मीदवार थुरपुगुट्टा शिवन्ना के बेटे चिन्ना नाम्बी ने घोषणा की थी। बार में धरणी और सूरी की चिन्ना नाम्बी के समर्थकों से लड़ाई हो जाती है, जिसमें बार को भारी नुकसान पहुंचता है। परिणामस्वरूप चिन्ना नाम्बी धरानी और उसके दोस्तों को गिरफ्तार करवा देता है। शिवन्ना के सौतेले भाई राजन्ना ने उन्हें बचाया और गांव की राजनीति के बारे में चिंता न करने के लिए कहा। हालांकि सूरी ने उनसे सरपंच चुनाव लड़ने के लिए कहा, जिसके लिए राजन्ना अंततः सहमत हो गए। राजन्ना ने महिलाओं को पहली बार मतदान करने के लिए प्रोत्साहित करने के बाद चुनाव जीता। राजन्ना के अधीन धरणी को उपसरपंच बनाया जाता है और सूरी की वेनेला से शादी तय हो जाती है।
वेनेला के साथ अपनी शादी के दिन सूरी को वेनेला के प्रति धरानी के प्यार और उसके लिए उसके बलिदान के बारे में पता चलता है, जहां उसका दिल टूट जाता है। जैसे ही सूरी बार में धरानी और उनके दोस्तों के साथ बात करने जा रहा होता है, एक रहस्यमय गिरोह हमला करता है और उन सभी का पीछा करता है, जहां धरानी और सूरी के कुछ दोस्त मारे जाते हैं, जबकि एक अन्य एक झटके से गिर जाता है। पीछा करने पर धरानी घायल हो जाती है और सूरी उसे साइकिल पर लेकर भाग जाता है। भागते समय सूरी का सिर काट दिया गया, जिससे धरानी और वेनेला तबाह हो गए। प्रतिशोध की भावना रखते हुए धरणी ने मामले की जांच शुरू की और उसे पता चला कि सूरी की मौत के पीछे चिन्ना नाम्बी ही अपराधी था। चिन्ना नाम्बी की पत्नी वधिनम्मा ने उन्हें बताया कि चिन्ना नाम्बी वेनेला के प्रति वासना रखते थे और जब उन्हें वेनेला के साथ अपने संबंधों के बारे में पता चला तो उन्होंने सूरी को मार डाला, इसलिए नहीं कि उन्होंने उनके खिलाफ चुनाव लड़ा था। इस बारे में जानने के बाद धरणी ने सूरी के ग्यारहवें दिन के अंतिम संस्कार की रस्मों के दौरान चिन्ना नाम्बी से शादी करके वेनेला को उससे बचाना शुरू कर दिया। पहले तो वेनेला धरानी को उसके साथ जबरदस्ती शादी करने के कारण घृणा की दृष्टि से देखती है, लेकिन बाद में उससे प्यार करने लगती है। DASARA के दिन चिन्ना नाम्बी ने वेनेला को सूरी की मौत में अपनी भागीदारी और धरणी की उसके प्रति समर्पण के बारे में बताया, जिससे वेनेला को झटका लगा क्योंकि वह उसके प्रति धरानी के प्यार से अनजान थी। रावण दहन के दौरान चिन्ना नाम्बी का भाड़े का गिरोह जिसने सूरी और धरानी के दोस्तों का पीछा किया था और उन्हें मार डाला था, वे धरानी और उसके बाकी दोस्तों को मारने की प्रतीक्षा कर रहे हैं। हालांकि धरानी और उसके दोस्तों का बाकी समूह उन सभी को मारने में कामयाब हो जाता है, जैसे ही पुलिस उन्हें गिरफ्तार करने के लिए पहुंचती है। धरणी ने पूरे गांव को सूरी की मौत में चिन्ना नाम्बी की संलिप्तता का खुलासा किया। ले जाए जाने से पहले धरणी पूरे गांव के सामने चिन्ना नंबी का सिर काटने में सफल हो जाती है और इस प्रकार सूरी की मौत का बदला लेती है। परिणामस्वरूप धरानी और उसके दोस्तों को जेल में डाल दिया गया। सात साल बाद धरणी और उसके दोस्त अपनी सजा पूरी करने के बाद वापस गांव पहुंचते हैं। धरणी को पता चलता है कि महिलाएं अभी भी शराब के प्रभाव के कारण पीड़ित हैं और अंततः उसे एहसास होता है कि शराब सभी के जीवन को बर्बाद कर देगी। धरानी ने पूरे गांव के सामने बार में आग लगा दी, जहां वह अंततः वेन्नेला के साथ फिर से मिला।